तीन दिन सुबह खाली पेट ये पत्तियाँ खा लो, आपको कभी बूढ़ा और मोटा नहीं होने देंगी। दोस्तों, अगर आपको बालों के झड़ने से संबंधित या फिर अगर आपकी उम्र से पहले बाल सफ़ेद हो चुके हैं तो इससे महत्वपूर्ण, इससे इंपॉर्टेंट वीडियो आपको पूरे यूट्यूब पे, पूरे इंटरनेट पे देखने को नहीं मिलेगी। अगर आपके कमर में, पीठ में, जोड़ों में, घुटनों में दर्द रहने की प्रॉब्लम रहती है तो ये जो दोस्तों आप तुलसी का पौधा देख रहे हैं ना, इसके आज मैं आपको हमारी आयुर्वेद की किताब चरक संहिता के अनुसार आठ ऐसे प्रयोग बताऊँगा, आठ ऐसे फ़ायदे बताऊँगा और सेवन करने का तरीका बताऊँगा। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप तुलसी के पत्ते रोज़ाना डेली बेसिस पे सेवन करना शुरू ना कर दें। दांत खाज खुजली की प्रॉब्लम रहती है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपके चेहरे पे सुंदरता नहीं रहती है, चेहरे पे ओज तेज चमक, अगर आप लड़की हैं, फेयरनेस पाना चाहती हैं, यानी कि गोरापन पाना चाहती हैं, तो आप वीडियो को ध्यान से अंत तक अवश्य देखें। दोस्तों, वाग्भट ऋषि कहते हैं अष्टांग हृदयम, जो कि हमारी आयुर्वेद की किताब है, कि तुलसी के पत्ते में ना एक पारा नाम का जहर होता है जो कि इसको कीटाणुओं से बचाने में मदद करता है। इसीलिए कई लोग क्या करते हैं, तुलसी के पत्तों को दोस्तों इस तरह से तोड़ करके सुबह उठ करके धो करके खाते हैं, जो कि बिल्कुल गलत तरीका है तुलसी के पत्तों का प्रयोग करने का। तो आज मैं आपको इस वीडियो में यूट्यूब पे पहली बार, इंटरनेट पे पहली बार सही तरीका बताने वाला हूं प्रयोग करने का। दही के साथ में किस तरह से प्रयोग करना है, हल्के गुनगुने पानी के साथ तुलसी के पत्तों का आपको किस तरह से प्रयोग करना है, आइए विस्तार पूर्वक जानते हैं। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, है ना। हमें कुछ भी लाइक करने के पैसे नहीं मिलते हैं, बस हमारा मोटिवेशन अप हो जाता है अगर आप हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन घंटे के बटन को दबाने के बाद ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी मैं अपने चैनल पे एक नई वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल में तुरंत मिल जाए। दोस्तों, आपके गांव में, आपके शहर में तुलसी के पौधे को क्या कहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आपका कोई सवाल हो तो मुझसे जरूर पूछा करें, मैं सभी का रिप्लाई करता हूं। दोस्तों, अगर आप तुलसी के पत्तों को ऐसे ही तोड़ करके चबा करके खाना शुरू करेंगे तो छह से सात साल के लगातार प्रयोग से आपके दांतों में काला कीड़ा लगने की प्रॉब्लम हो जाएगी और ये सौ प्रतिशत होती है। दांतों को ये खराब कर देता है, जो पारा नाम का जहर होता है। धीरे धीरे करके समय लगाता है, कभी कभी आठ से दस साल भी लग जाते हैं दांत खराब होने में। तो इसका सही तरीका जानिए। अगर मान लीजिए आपको बालों के झड़ने से संबंधित कोई प्रॉब्लम रहती है तो ये लगाने के लिए भी अच्छा होता है, खाने के लिए भी। लेकिन खाने के लिए कैसे प्रयोग करें, तुलसी के पत्तों को ना दोस्तों आपको इस तरह से तोड़ लेना है, मैं आपको दिखाता हूं।
इस तरह से तोड़ करके इसके छोटे छोटे टुकड़े कीजिए। बहुत छोटे छोटे पीसेस करके दोस्तों आपको इसको ना दही के बीच में डाल करके, जो हमारा कर्ड होता है जिसको हम योगर्ट भी कहते हैं, इसके बीच में डाल करके छोटे छोटे टुकड़े अगर आप अजवाइन डाल करके खाते हैं तो ये बहुत ही बेहतरीन होता है दोस्तों बालों की सभी प्रकार की प्रॉब्लम्स को जड़ से खत्म करने के लिए। साथ में तुलसी के पत्तों को लेकर के 15 से 20 तुलसी के पत्ते, इनको पत्थर की खरड़ में, पत्थर की जो लंगरी होती है ना दोस्तों, माताएँ बहनें जिसमें चटनी बनाती हैं, वो दोस्तों आपको लेकर के इसके बीच में कूट करके इसकी चटनी बना लेनी है। चटनी बनाने के बाद में दोस्तों इसके बीच में आंवला, रीठा और शिकाकाई का पाउडर, जो कि बहुत आसानी से आपको किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर पे मिल जाता है, वो आधे आधे चम्मच की मात्रा में मिला करके आपको हल्का सा बीच में पानी या फिर एलोवेरा जेल मिला करके मिक्स कर लेना है। इसके बाद में अगर आप ये अपने बालों पे लगाते हैं ना पेस्ट दोस्तों, भयंकर से भयंकर गंजेपन की समस्या, आपके जड़े हुए बाल भी दोस्तों वापस आ जाते हैं तीन महीने के भीतर भीतर। और साथ में जिनके बाल बहुत पतले हैं, उम्र से पहले सफेद हो चुके हैं, यानी कि पैंतीस की उम्र से पहले अगर आपके बाल सफेद हो रहे हैं, सर के दाढ़ी के, तो ये बहुत अच्छा प्रयोग मैं आपको बता रहा हूं, जो कि जड़ से बालों को दोबारा से काला कर देता है। हफ्ते में तीन बार ये प्रयोग करें जो मैंने आपको बताया। लगा करके इसका तुलसी का पेस्ट आंवला, रीठा, शिकाकाई के साथ जो मैंने आपको बताना सिखाया है, उसको 15 से 20 मिनट ऐसे ही छोड़ दीजिए, बिना किसी शैम्पू, बिना किसी साबुन से आपको अपने बालों को वॉश कर लेना है। दोस्तों ये प्रयोग अगर आप एक महीने तक करते हैं, हफ्ते में दो बार करते हैं, तो ये बहुत ही बेहतरीन होता है दोस्तों आपके बालों की सभी प्रकार की समस्याओं को जड़ से खत्म करने के लिए। आइए जानते हैं दूसरे बेनिफिट के बारे में, तुलसी के पौधे के फायदे के बारे में। दाद, खाज, खुजली की प्रॉब्लम बरसात के मौसम में खासकर बहुत देखी जाती है। अगर आपको या फिर आपके घर में किसी को भी दाद, खाज, खुजली से संबंधित किसी भी प्रकार की रिंग वॉर्म इन्फेक्शन जिसको कहते हैं, ये प्राइवेट एरिया में प्राइवेट पार्ट हमारी जो जांघें होती हैं उनके बीच में हो जाता है, और भी अन्य जगहों पे हो जाता है, कभी-कभी लोगों के चेहरे पे, सर पे भी हो जाता है, गले पे भी हो जाता है। तो भयंकर से भयंकर दांत, खाज, खुजली की प्रॉब्लम में तुलसी के 10 से 12 पत्ते लें। तुलसी के 10 से 12 पत्तों को तोड़ करके धो लें इसको और चटनी की तरह कूट लें। आपको पत्थर की जो लंगरी होती है, है ना, पत्थर का सिलबट्टा होता है, खरड़ जिसको कहते हैं, उसमें कूट लें। कूटने के बाद में दोस्तों आपको इसके बीच में एक मार्केट से आयुर्वेदिक तेल आता है जिसका नाम है कायाकल्प तेल, वो लेकर के आना है। उसकी दो बूंदें इसके बीच में मिला दें। कसम से कह रहा हूं, इससे बेहतरीन औषधि आपकी दांत, खाज, खुजली को जिंदगी भर के लिए दूर करने के लिए हो ही नहीं सकती। और एक प्रयोग में आपको इतना बेहतरीन फायदा दिखेगा जो कि 15-20 साल पुरानी आपको किसी भी प्रकार की दांत, खाज, खुजली की समस्या में विभिन्न दवाइयां लगाने से नहीं मिला होगा। इतना बेहतरीन ये होता है प्रयोग। दोस्तों अगर हम तीसरे बेनिफिट के बारे में, तुलसी के पत्तों के फायदे के बारे में बात करें तो अगर आप इसको दही में डाल करके अजवाइन के साथ में सेवन करते हैं, खाते हैं, तो ये बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है आपके पेट की सभी प्रकार की समस्याओं को दूर करने के लिए। दूसरा, वजन को घटाने के लिए। जो लोग अपनी माताएं बहनें अपना वजन कम करना चाहती हैं, पुरुष अपना वजन कम करना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ही जबरदस्त प्रयोग है। तुलसी के पत्ते ले लें 10 से 12, तोड़ करके धो करके छोटे छोटे टुकड़े करें इसको हाथों से ही ऐसे तोड़ तोड़ के, है ना। टुकड़े करने के बाद दही में डालें इसको। दही में डालने के बाद में दोस्तों अगर आप दही में डाल करके इसका सेवन करते हैं डेली बेसिस पे, और चबाना नहीं है तुलसी के पत्तों को, निगल जाएं, इसलिए छोटे छोटे टुकड़े करें, तो ये बहुत ही गजब के तरीके से आपके पेट को साफ करेगा, कॉन्स्टिपेशन कब्ज की समस्या को दूर कर देगा। दोस्तों भयंकर से भयंकर गैस, एसिडिटी की प्रॉब्लम, मेटाबॉलिज्म खराब होने की समस्या, हार्मोनल लेवल पेट के कारण जो बिगड़ जाता है, सभी को बैलेंस करके आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को पत्थर की तरह मजबूत बनाने में ये जो तुलसी का पौधा है और जो मैंने आपको दही के साथ प्रयोग करने का, सेवन करने का तरीका बताया, ये गजब का काम करता है। दही जो लोग नहीं खाते हैं वो हल्के गुनगुने पानी के साथ, तांबे के बर्तन का पानी होना चाहिए, रात भर तांबे के बर्तन में पानी को रखें और सुबह उठ करके पानी को थोड़ा सा गुनगुना करके तुलसी के पत्तों को तोड़ करके छोटे छोटे टुकड़े करके पानी में डाल के निगल जाएं, घटाघट पी लें पानी को सुबह उठ करके खाली पेट। बीच में नीम और हल्दी भी एक एक चुटकी की मात्रा में अगर आप डालते हैं फिर तो दोस्तों बात ही क्या, इतना बेहतरीन, इतना जबरदस्त होता है ये दोस्तों की जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। खून को भी साफ करने में मदद करता है। चेहरे पे ग्लो जो लाना चाहते हैं उनके लिए आइए जानते हैं हम किस तरह से प्रयोग कर सकते हैं तुलसी के पत्तों का। 25 से 30 पत्ते ले लें तुलसी के, कूट करके ग्राइंड करके इसका पेस्ट बना ले, बीच में कुछ ना मिलाएं। उसके बाद में दोस्तों एक चम्मच की मात्रा में मुल्तानी मिट्टी बड़ी आसानी से आपको मार्केट से मिल जाती है, ले करके आए। इसके बीच में मिला करके एक चम्मच की मात्रा में मुल्तानी मिट्टी और साथ में दोस्तों एक चम्मच की मात्रा में एलोवेरा जेल, ये दोनों चीजें मिलाकर के अगर आप अपने चेहरे पे लगाते हैं ना हफ्ते में 3 बार, तो मैं आपको भरोसे के साथ गारंटी देता हूं कि इससे बेहतरीन चेहरे पे फेयरनेस लाने के लिए, चेहरे पे गोरापन लाने के लिए, चेहरे पे ओज तेज चमक लाने के लिए आपको दूसरा कोई नुस्खा नहीं मिलेगा। बस एक्सरसाइज करना, अपनी डाइट का ध्यान रखना बिल्कुल भी ना भूलें, समय पे सोएं, सुबह समय पे उठें और अच्छे से पानी पिएं, खुश रहें। उसके बाद देखें दोस्तों आपके चेहरे पे कैसी चमक आती है।